अस्सेलाम लेकुम फ्रेंट्स मैं हूँ तौकी रानव और आज हम सीखेंगे इजारम प्लस फॉर्डव प्लस आईएजी फॉर्म यारी जब इजारम के साथ फॉर्डव और आईएजी फॉर्म रिखा जाता है तो होता है सौकीन जैसे अगर आपको कहना है वह किर्केट खिलने का सौकीन है कैसे बोलेगा राभिया सोने की सौकीन है कैसे बोलेगे चलिए सेखते हैं Friends, translate करना और अग्रेजी बोलना बहुत इजी होता है अगर आप थोड़ा क्यार करें तो कैसे? आईए मैं आपको एक्जाम्बल में बताओं अगर आप इसको English में तर्जुमा करना चाते हैं तो सबसे पहला वालक अंग्रेजी सबसे पहले लिखे फिर पीछे संग्रेजी लिखते वे आगी की और चलिए जैसे सबसे पहले लिखा है वाग उसका अगरीजी होगा ही अगर हम बात किसी मुजक्कर की करें या किसी मेल की करें अब हम पीछे से अगरीजी लिखते हुए आगे की और बढ़ेंगे है का अगरीजी होता है इजी मैंने पार्ट वर्ण में आपको इजारम का यूज बताया जहां आपने सीखा कि किसी भी वाहिद वर्ट के साथ इजारम का यूज करते हैं और किसी Jamma word के साथ हम R का use करते हैं जबकि I के साथ M का use किया जाता है मैंने हाइ का अंगरीजी इसली लिखा अब हम आगे बढ़ेंगे सौकीन का अंगरीजी होता है Fond का का अंगरीजी होता है OFF अब हम खेलना का अंगरीजी लिखेंगे और उसमें हम ing form लगाएंगे क्योंकि आपके बाद आने वाल आप ing form में रहेगा और हमारा last word is cricket हम लिखेंगे cricket He is fond of playing cricket आई यह इसे तर्जमा करें राविया सोने की सौखीन है कैसे बोलेंगे सबसे पहले लिखिए अब हम पीछे सांगरेजी लिखते हैं आगी की तरफ आई लेगे है कंगरेजी होगा इज़ सौखीन का अगरेजी होगा की कंगरेजी होगा ओफ सोना कंगरेजी होता है स्लीप हम इसमें ing form लिखेंगे आईए कुछ और एजांपा देखते हैं ताकि concept शांदार तरीके से आपको समझ में आए मैं साइरी लिखने का सौखीम हूँ कैसे translate करेंगे? बहुत इजी है जो आट सबसे पहले है उसका अंग्रेजी आप सबसे पहले लिखेंगे फिर पीछे से अंग्रेजी लिखते हैं आगे की ओर बढ़ेंगे मैं का अंग्रेजी में कहेंगे I और पीछे से आगे की ओर आईए? हूँ का अंग्रेजी होगा M सौखीम का अंग्रेजी में कहते हैं Fawn का का अंग्रेजी होगा Of लिखना का अगरेजी होगा right, हम उसमें IG add करेंगे, और sheriff कहते हैं poetry, I am fond of writing poetry, आइए अब इसे तरजमा करते हैं, वे खाना पकाने के सौखिंग है, वे का अगरेजी होगा there, है का अगरेजी होगा on, सौखिंग को अगरेजी में कहते हैं form, टे का अगरेजी होगा off, पकाना को cook कहते हैं, IG form दीजेगा cooking, और खाना को कहते हैं food, they are fond of cooking food, वे खाना पकाने के सौखिंग है, वे नमाज पढ़ने का सौखिंग है, कैसे तरजमा करेंगे, सबसे पहले क्या लिखा है, आप उसका अगरेजी लिखिए, he, इसके बाद आप नीशे साधी के और जाएंगे, है य आएंगे एट करेंगे, और नमाज को कहते हैं, सला, he is fond of performing सला, और ये तरजमा हुआ, आएंगे इसे करते हैं, सबसे पहले लिखा है मैं, यानि I, पीछे से आगी क्यों राएंगे, हूँ को कहेंगे M, सौकीन को बोलेंगे फॉन, का का अंगरेजी होगा of, खेलना का अंग cricket को कहते हूँ, cricket, I am fond of playing cricket, तो friends, अगर आप इसको तरजमा करना चाहते हैं, मैं मीठा खाने का सौकीन हूँ, कैसे बोलेंगे, जो वर्ड सबसे पहले हैं, उसका अंगरेजी आप सबसे पहले बूलिए, फिर पीछे से एक एक वर्ड का अंगरेजी, ट्रांसलेट करते हूँ आगे कियों आए, I am fond of eating sweet, वो सतरंज खेलने का सौकीन है, He is fond of playing chess, मैं सफर करने का सौकीन हूँ, I am fond of traveling, Rabia नगमा गाने का सौकीन है, Rabia is fond of singing the song, मैं अंगरेजी बोलने का सौकीन हूँ, I am fond of speaking English, By God, अगर आप इसका negative या interrogative बोलना चाहते हैं, बहुत असान है, अगर ऐसा कहना हो, वो नमाज पढ़ने का सौकीन नहीं है, तो आप इच के बाद not का यूज़ करें, या फिर इच का छोटा form एजंट लिखे, और By God, अगर आपके sentences क्यास सी रहे, जैसे, क्या आप नमाज पढ़ने के सौकीन है, तो जो अंतर happy word आपने इच लिखा है, आप उसको सबसे पहले लिखतीजिए, यानि सुरू में करतीजिए, अगर यहाँ पर मैं क्या लिखू, तो यह M बाहर आ जाएगा, जैसे, अगर आपको कहना हो, क्या आप अंगरीजी बोलने के सौकीन है, Are you fond of speaking English? क्या आप गरीब लोगों की मदद करने के सौकीन है? Are you fond of helping the poor? क्या आप film देखने के सौकीन है? Are you fond of watching movie? नहीं मैं फिल्म देखने का सौकीन नहीं हूँ No, I'm not fond of watching movie नहीं मैं अंग्री जी बोलने का सौकीन नहीं हूँ No, I'm not fond of speaking English तो मिद करता हूं friends या लिसन आपको बहुत परसंद आया होगा अगर वाकई आपको परसंद आया तो अपने दोस्तों को शेयर जरूर कीजेगा फिर मिलेंगे एक नए लेशन के साथ एक नए वीडियो में तब तक के लिए अल्ला आफिस